नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी टाइम चैनल में। दोस्तों, आज के इस टॉपिक में हमारा जो विषय है बात करने का, वो है नेपाल ने अब हाल ही में अपना पहला सेटेलाइट जो है वो लॉन्च किया है और बहुत ही गर्व की बात है नेपाल के लिए, क्योंकि नेपाल जो है एक प्रकार से one of the poorest countries में से आता है, थर्ड नेशंस के अंदर उसको गिना जाता है और वो एक प्रकार से देखिए लैंड लॉक्ड कंट्रीज़ है, एक तरफ से उसको सैंडविच कहा जाता है क्योंकि एक तरफ से इंडिया है, दूसरी तरफ से चाइना है, तो दो महाशक्तियों के बीच में एक प्रकार से छोटा सा नेशन है, लैंड लॉक्ड नेशन है, जो टोटली अपने रिसोर्सेज के लिए इन दो महाशक्तियों के ऊपर डिपेंड है। तो ये जो दो महाशक्ति है ये इनके एक बीच में एक प्रकार से सैंडविच ही कहा जाता है। लेकिन अब नेपाल ने एक बहुत बड़ा कदम अपनाया है और उसने बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल करी है। उसने अपना जो पहला सेटेलाइट है, और सेटेलाइट आपको देखिए पिक्चर में दिख रहा होगा, एक क्यूब सेट है, ठीक है। तो नेपाल ने अपना जो पहला सेटेलाइट है बर्ड्स प्रोग्राम के अंतर्गत लॉन्च किया है और उसका जो नाम है उसने रखा है नेपाली सैट वन, ठीक है। तो गुरुवार को उसने अपना पहला सेटेलाइट लॉन्च किया है और उसमें उसकी मदद करी है अमेरिका ने, ठीक है। तो अमेरिका के जो वर्जीनिया में जो वहाँ का स्पेस स्टेशन है वहाँ से वो उसका लॉन्च किया गया था, ठीक है। और इस सेटेलाइट का बेसिक काम जो है वो नेपाल का जो विस्तृत जो भौगोलिक जानकारी है वो उनको प्रोवाइड करेगा, पिक्चर्स खींचेगा, एक प्रकार से एग्जैक्ट लोकेशन ऑफ नेपाल को उनके पिक्चरिंग के द्वारा वो उसको बताएगा, ठीक है। तो इसी दौरान जो वहाँ के प्रधानमंत्री है केपी शर्मा ओली जो है, उन्होंने पूरे देश को इसकी बधाइयाँ दी है। बधाइयाँ देने की भी जरूरत है क्योंकि बहुत बड़ी उपलब्धि है, एक थर्ड नेशन जो है one of the poorest countries में से आता है नेपाल, ठीक है। और इस सेटेलाइट में जो मेन काम किया है उसके दो जो साइंटिस्ट हैं, एक है आभास मस्की और एक है हरिराम श्रेष्ठा। तो ये दो जो जो साइंटिस्ट हैं इस वक्त मतलब सेटेलाइट लॉन्च करने से पहले ये Kyushu institute of technology Japan की one of the premier institute है, वो वहाँ पर एक्चुअली अभी भी पढ़ाई कर रहे हैं स्पेस प्रोग्रामिंग के दौरान, और उसी प्रोग्रामिंग के दौरान उन्होंने ये सेटेलाइट बनाया है और देश को अपने आगे बढ़ने में मदद करी है। तो नेशनल आपके नेपाल नेशनल एरोनॉटिकल इंस्टीट्यूट जो है उसके जो प्रवक्ता है उन्होंने बताया है कि इन दोनों ने मतलब इन दो वैज्ञानिकों ने देश में स्पेस इंजीनियरिंग के क्षेत्र में नया रास्ता खोलने का प्रयास किया है और हो भी क्यों ना। तो नेपाली सेट का जो ये सेटेलाइट है, नेपाली सैट वन के नाम से ये जो सेटेलाइट है, ये जो लोअर अर्थ ऑर्बिट है वो उसमें रिवॉल्व करेगा, ऑर्बिट करेगा और जो इसकी धरती से जो इसकी जो दूरी होगी वो 400 किलोमीटर के आसपास होगी, ठीक है। और ये एक प्रकार से भौगोलिक जानकारी को एकत्र करने के लिए काम करेगा, ठीक है। और जैसे हिमालयी जो देश है नेपाल, वो उसकी तस्वीरें भेजेगा, ठीक है। अब देखिए ये जो सेटेलाइट है बेसिकली ये दो करोड़ रुपए के आसपास में बना है और इसका जो वजन है एक दशमलव तीन किलोग्राम, ठीक है। अब देखिए नेपाल ने, अब आप हैरत में पड़ेंगे कि नेपाल जो है इतना गरीब देश है, उसके पास इतनी रिसोर्सेस और इतना टेक्नोलॉजी कैसे आएगी, उसने अपना सेटेलाइट बनाया। ये जो संभव हो पाया है ये बर्ड्स प्रोग्राम के द्वारा संभव हुआ। देखिए पेपर में जो आ सकता है मैं आपको बताता हूँ इस टॉपिक में। एक तो ये कि भाई नेपाल ने अपने सेटेलाइट का नाम क्या रखा है, तो नेपाली सेट वन उसका नाम है और उसके साइंटिस्टों के नाम बताओ, आभास मस्की और हरिराम श्रेष्ठा, ठीक है। और कौन से प्रोग्राम के दौरान, बर्ड्स प्रोग्राम, ठीक है। अब ये बर्ड्स प्रोग्राम एक्चुअली है क्या, वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। देखिए जापान जो है, जो नॉन स्पेस फेयरिंग कंट्रीज है, मतलब जापान का जो इंस्टीट्यूट है क्योशो इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, तो ये उन गरीब देशों की मदद करता है जिनके पास अपना स्पेस से रिलेटेड कोई प्रोग्राम नहीं है और जिनके पास इतना सामर्थ्य नहीं है, टेक्नोलॉजी नहीं है, तो ये उन कंट्रीज को मदद करता है। तो 2017 में, ठीक है, 2017 में पहला प्रोग्राम उसने चालू किया था जापान ने, जिसमें पाँच कंट्रियों ने मिलके अपने छोटे-छोटे सैटेलाइट्स, मतलब सेम आइडेंटिकल सैटेलाइट्स होते हैं, वो एक प्रकार से क्यूब के आकार के सैटेलाइट्स होते हैं। एक प्रकार से उन्होंने एक नई पहल शुरू करी थी कि भाई ये कंट्रीज भी आगे बढ़ सके स्पेस पेयर में। तो जैसे पहला जो 2017 में प्रोग्राम शुरू किया था उसमें Ghana, Nigeria, Mongolia, Bangladesh and Japan, इन्होंने अपने छोटे-छोटे ये क्यूब सेट्स बनाए थे और स्पेस में लॉन्च किया था। उस समय इनकी जो मदद थी वो करी थी जो स्पेस एक्स जो कंपनी है फैल्कन 9 रॉकेट से, उन्होंने ही वो लॉन्च किया था। तो ये बर्ड्स प्रोग्राम एक प्रकार से उन कंट्रीज़ की मदद है जो अपना एक स्पेस प्रोग्राम एक्सप्लोर करने में संभव नहीं हो पाता उनके लिए, जिनके पास रिसोर्सेस नहीं है, पैसे की कमी है, टेक्नोलॉजी नहीं है। तो क्योशो इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, आप इसका नाम नोट कर लीजिए, के I T, जापान का one of the premier institute है। ये इस बर्ड्स प्रोग्राम के दौरान इन गरीब देशों की मदद करता है। तो उसी श्रृंखला में नेपाल ने भी उसके जो ये दो साइंटिस्ट हैं वहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं और उसी दौरान उन्होंने अपना सेटेलाइट लॉन्च किया, डेवलप किया। तो एक प्रकार से बहुत बड़ी उपलब्धि है नेपाल के लिए और इसके लिए उनको बहुत बहुत बधाई हो और इसी प्रकार से वो स्पेस में आगे बढ़ते रहें। अब देखिए बड़ी उपलब्धि, क्योंकि ये दो सैंडविच, एक प्रकार से तो वो सैंडविच और बड़े-बड़े महाशक्तियों में जो स्पेस में बहुत अग्रणी है, तो एक प्रकार से छोटा स्टेप लेकिन बहुत बड़ा स्टेप है नेपाल के लिए। तो दोस्तों I hope you like this video and do subscribe my channel.
और प्लीज़ प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और किसी और टॉपिक के ऊपर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो आप ज़रूर कमेंट बॉक्स पे आके सुझाव दें। Thanks for watching, आपका दिन शुभ।